मित्र नमस्कार। वर्तमान में हमारे देश में लोग रासायनिक खेती कर रहे हैं और अब कहा जा रहा है कि हमको प्राकृतिक खेती की ओर लौटना ज़रूरी है। प्राकृतिक खेती को लेकर के हमारे अधिकारियों में, वैज्ञानिकों में, किसानों में बहुत सारी भ्रांतियाँ हैं, चिंताएँ हैं और कई बार बुद्धिजीवी तबका भी ये कहता है कि देखो भाई, प्राकृतिक खेती में एक चीज़ तो स्पष्ट है कि फिर हमारी उत्पादन गिरेगा। मित्र, ये तो तय है, अभी तक का अध्ययन बताता है कि हमारा जो 1960 के बाद हरित क्रांति का कार्यक्रम शुरू हुआ था, उस समय मैंने हरित क्रांति कार्यक्रम में जो कार्यक्रम अपनाए थे, जिसमें रासायनिक उर्वरक थे, मैकेनाइज मैकेनाइजेशन था, यानी ट्रैक्टर से खेती थी, और आगे चल कर के फसल सुरक्षा रसायन उपयोग होने लगे। सिंचित फसलों का क्षेत्रफल बढ़ा और पानी का दोहन बहुत ज़्यादा हुआ। 1990 में, यानी 60 के दशक में शुरू हुई हरित क्रांति का परिणाम ये था कि 1990 के दशक में मैं खाद्यान्न उत्पादन में आत्मनिर्भर हो गया। 1990 के बाद ये फील किया जाने लगा कि हमारे देश की जो भूगर्भ जल स्तर है वो नीचे जा रहा है, देश की जो कृषि योग्य भूमियाँ हैं उनमें जीवांश कार्बन की कमी होती जा रही है और जो बायोडाइवर्सिटी थी वो नष्ट होती जा रही है और मनुष्य भोजन खा करके अस्पताल की शरण में जा रहा है। तो इन सब जो समस्याएँ हैं, एक और विकराल समस्या है कि 1990 और के 80 के दशक में हमारे देश का कोई भी किसान खेती में घाटा हो जाने के कारण आत्महत्या नहीं करता था, लेकिन वर्तमान समय में देश में बहुत सारी घटनाएँ ऐसी घटती हैं कि किसान ने खेती में घाटे की वजह से आत्महत्या कर ली। तो ये तो तय मानिए कि हमें प्राकृतिक खेती की ओर लौटना पड़ेगा। इसमें कोई संदेह नहीं है कि अगर हम बहुत जल्दी के साथ बहुत इस काम में शीघ्रता नहीं करते हैं और डिले करते हैं तो हालात तो बहुत बड़े नाजुक होने वाले हैं। लेकिन अब जब हम तय कर लेते हैं कि चलो ठीक है, हम प्राकृतिक खेती करते हैं, तो प्राकृतिक खेती में एक शब्द इस समय बहुत तेज़ी के साथ प्रचलित है, वो है जीवामृत। तो जीवामृत के बारे में लोगों ने कहा कि जीवामृत ऐसे बनाया बनाया जाना है। तो मैं आपको एक चीज़ फिर आज क्लियर करूं, मेरे देश के बहुत सारे किसान अलग-अलग प्रदेशों को मुझको बात करते हैं और इसमें बड़ी सारी आशंकाएं पैदा करते हैं। कोई कहता है कि साहब इसमें आटा डालना चाहिए कि बेसन डालना चाहिए, चीनी डालना चाहिए कि गुड़ डालना चाहिए, और साहब इनको कितना डालना चाहिए, कितने दिन में ये प्रयोग करना चाहिए।
तो मैं आपको एक चीज़ बताऊँ कि जो जीवामृत है, जीवामृत को हम एक सरल भाषा में बताएँ, जैसे वैज्ञानिक भी आज इस बात पर शंका करते हैं, कृषि वैज्ञानिक, लेकिन कृषि वैज्ञानिक आज के 50-60 साल पहले से जो बायो फर्टिलाइज़र बना रहे थे, बायो फर्टिलाइज़र को हम क्या बोलेंगे? चारकोल में जो बायो फर्टिलाइज़र दिए गए तो घन जीवामृत ही तो था। अभी इस जीवामृत के पहले लिक्विड फॉर्म में बायो फर्टिलाइज़र आए, जिनको मैं नाइट्रोजन घोलक, पोटास घोलक, फास्फेट घोलक ऐसा नाम दे करके। तो जब लिक्विड बायो फर्टिलाइज़र बनाते हैं और उसको कहते हैं इसमें कई सारे सूक्ष्म जीवों का कंसोर्सिया है, वो जीवामृत ही तो है। तो आप अगर बोतल में जीवामृत बना करके कुछ काम करते हैं तो उसको वैज्ञानिक समझते हैं, और जब इस जीवामृत की बात आती है तो उसको कहते हैं इसका कोई वैज्ञानिक तथ्य नहीं है। ये क्या है? चलिए, कुछ प्रश्न ऐसे हैं मित्र जिनको सुलझाना बहुत ज़रूरी है। जैसे हमारे, हम लोग कहते हैं कि साहब एक ग्राम मिट्टी में एक करोड़ जीवाणु होते हैं, तो अगर मिट्टी में जीवाणु होते हैं तो इस जीवामृत की ज़रूरत क्या है? क्योंकि मिट्टी में तो जीवाणु हैं। चलिए, कई लोग कहते हैं कि गाय के एक ग्राम गोबर में इतना करोड़ सूक्ष्म जीवाणु होता है, तो फिर मैं कहता हूं फिर गाय का गोबर स्वयं सड़ क्यों नहीं जाता है? जीवाणु अगर होंगे गाय के गोबर में तो जीवाणु का तो सीधा सीधा है कि जीवाणु कुछ खाएगा, खाएगा तो वो सड़ेगा, तो गाय का गोबर कभी अपने आप सड़ता नहीं है। अब कुछ लोगों का मानना है कि ये जो जीवामृत है इसको पहले घन जीवामृत के माध्यम से ज़मीन में डालेंगे, फिर कई लोग इसको सिंचाई के माध्यम से नाली में डालते हैं सिंचाई के पानी के साथ, और कई लोग कहते हैं हमने जीवामृत का स्प्रे किया। तो इस जीवामृत में जो जीवाणु हैं, लाभदायक जीवाणु, वो लाभदायक जीवाणु ज़मीन में डाले जाने हैं। इन लाभदायक जीवाणुओं में पत्ती में तो कोई रोल है नहीं कि आप स्प्रे करके माध्यम से, स्प्रे के माध्यम से आप ऊपर फसल में छिड़काव करेंगे। तो मित्र, इस जीवामृत की संपूर्ण कहानी मैं आपको बता रहा हूँ। पहले तो हम सारे देश के लोगों को जो एग्रीकल्चर सेक्टर में काम करते हैं, किसान हैं, वैज्ञानिक हैं, अधिकारी हैं, जो प्राकृतिक खेती को जानना समझना चाहते हैं, वो पहले इतनी सी बात समझें कि जीवामृत bio fertiliser liquid bio fertiliser जीवामृत खेत में डालने का एक यही ध्येय है या ये हम मानते हैं कि खेत में हमारे माइक्रोब्स नहीं है तभी तो हम डालते हैं। जिसको ये सुनिश्चित हो कि नहीं खेत में तो बैक्टीरिया हैं तो फिर इसको डालने की कोई ज़रूरत है नहीं। खेत में बैक्टीरिया तो नहीं है, मैं फिर बता दूं कैसे। 30-40 साल पहले देश, समग्र देश के लोग लोटा लेकर के शौच क्रिया के लिए अपने खेत में जाते थे। अगले दिन जब फिर जाते थे तो कल जो मल विसर्जित करके आए थे वो 24 घंटे में मिट्टी में कन्वर्ट हो जाता था। आज हमारा वो मल पड़ा रहता है, सूख जाता है, मिट्टी में नहीं बनता है, तो ये इंगित करता है कि सॉइल में बेनिफिशियल माइक्रोब्स नहीं है, तभी वो मल हमारा विघटित होकर के मिट्टी में कन्वर्ट नहीं होता। तो ये तय है कि ज़मीन के जो नाना प्रकार के लाभदायक जीवाणु थे वो मरे तो हैं, और मरने के दो ही कारण हैं। एक तो खेत की मेड़ के पेड़ कट गए तो टेम्परेचर के अप्रैल मई की गर्मी में मरते हैं, या चलिए अगर पेड़ जिंदा हैं तो फिर हम जब वो भूमि शोधन रसायन डालते हैं कीट फसल सुरक्षा के नाम पर, किसी कीट को मारने के लिए, जैसे दीमक को मारने के लिए, तब वो मरते हैं। तो ये तो तय है कि ज़मीन के लाभदायक सूक्ष्म जीवाणु हमने जाने अनजाने नष्ट किए हैं, और लाभदायक सूक्ष्म जीवाणुओं के नष्ट होने के जो प्राथमिक परिणाम हैं वो ये हैं, हालांकि यूरिया डीएपी के प्रयोग से और फसल सुरक्षा रसायनों के प्रयोग से ही सूक्ष्म जीवाणु नष्ट हुए। फिर अब आगे पेचीदा विषय ये हुआ कि अब बिना यूरिया डीएपी पोटाश के खेती नहीं हो सकती, क्योंकि सॉइल में ह्यूमस की मात्रा दिन पर दिन घटती जा रही है, और बिना फसल सुरक्षा रसायन के खेती नहीं हो सकती, क्योंकि ज़मीन में निगेटिव पैथोजन की संख्या बहुत बढ़ गई, उन पर नियंत्रण बनाए रखने वाले लाभदायक जीवाणु नष्ट हो गए। तो ये जीवामृत तो हमको डालना है। प्राकृतिक खेती में जीवामृत बहुत एक मेन कॉन्सेप्ट है। विदाउट जीवामृत हम आप प्राकृतिक खेती में आगे नहीं बढ़ सकते। लेकिन समग्र ये जीवामृत ही समग्र प्राकृतिक कृषि नहीं है। तो जीवामृत जो हम डालते हैं ज़मीन में, उससे दो लाभ होते हैं। एक तो जो ज़मीन में हर साल जो मैं क्रॉप का, फसलों का अवशेष छोड़ के आता हूँ, जाने अनजाने जो ज़मीन के नीचे होता है, कुछ हिस्सा ज़मीन के ऊपर होता है, ये लाभदायक सूक्ष्म जीवाणु उसको खा करके उसको ह्यूमस में कन्वर्ट करना प्रारंभ करते हैं, तो ह्यूमस की मात्रा बढ़ती है, और जैसे ह्यूमस की मात्रा बढ़ती है तो फिर हमको फर्टिलाइज़र की ज़रूरत कम पड़ती है।
आज मैंने डाला एकदम से फर्टिलाइज़र बंद कर दिए, ये भी संभव नहीं है। ह्यूमस की मात्रा बढ़ानी है, फर्टिलाइज़र की मात्रा कम करनी है। दूसरा, हमारे देश के जो सब्जी उत्पादक किसान हैं, जो केला की, अंगूर की और वेजिटेबल की खेती करते हैं, आप पता कर लेना, मैं मुझे जो पता है कि वेजिटेबल का फार्मर्स मिनिमम से मिनिमम ट्वेंटी थाउजेंड पर एकड़ का पेस्टिसाइड डालता है और ये पेस्टिसाइड अंगूर में जाकर के एक लाख रुपया प्रति एकड़ तक पड़ता है। अब इतना ज़्यादा पेस्टिसाइड सब्जी में, फलों में डालने के बाद वो फल और सब्जी खाने वाला आदमी अगर अस्पताल में नहीं जाएगा तो कहाँ जाएगा? तो दो चीज़ें हुई, इतना ज़्यादा पेस्टिसाइड पड़ा हुआ फल सब्जी खाने वाला अस्पताल में गया और किसान को लागत लगानी पड़ी, साथ ही साथ ज़मीन की बायोडाइवर्सिटी भी कमज़ोर हो गई। तो ये जीवामृत डाल करके हम इसके जो माइक्रोब्स हैं, ये जो सॉइल में जो सॉइल बोर्न डिजीज़ फैलाने वाले जो नेगेटिव पैथोजन हैं, ये जीवामृत हमारा वो जो नेगेटिव पैथोजन थे उनको, उन पर नियंत्रण बनाता है। जैसा कि हम सब लोग जानते हैं, नेचर में एक व्यवस्था है कि नेचर इंसान की खुशहाली के लिए, अपनी खुशहाली के लिए स्वयं संघर्ष करता है और प्रकृति अपने आप में एक बैलेंस बना के चलती है। चूँकि मेरा दखलंदाजी ज़्यादा हुई तो वो बैलेंस हमारा बिगड़ गया। अब एक संशय आता है कि जैसे एक ह्यूमस है, देखिए मैं बताऊं आपको, एक शब्द ह्यूमस, जिसको मैं हिंदी में कहता हूं जीवांश कार्बन। ह्यूमस क्या है? जैसे हमारे बहुत सारे लोग कहते हैं कि एक ग्राम मिट्टी में इतने माइक्रोब्स हैं। एक बार पता नहीं ऐसे कैसे बोला जा रहा है कि एक ग्राम मिट्टी में एक करोड़ माइक्रोब्स हैं, अगर एक करोड़ माइक्रोब्स होते तो जीवामृत की ज़रूरत क्या होती? रियलिटी क्या है? रियलिटी ये है कि अगर किसी सॉइल में एक परसेंट ह्यूमस है, एक ग्राम मिट्टी में अगर एक परसेंट ह्यूमस है तो माइक्रोब्स को रहने का जो प्लेस है पॉइंट जीरो जीरो वन ग्राम है, और वो जो एक परसेंट ह्यूमस उसमें तीन चीज़ें विद्यमान हैं। उसमें लिविंग टिश्यू हैं माइक्रोब्स के, लिविंग हैं, डेड हैं और कार्बन है। कार्बन जिंदा जीव खाएगा, फिर जिंदा जीव मरेगा, जिंदा जीव पैदा भी होगा।
तो माइक्रोब्स की डेड इकाइयाँ, लिविंग इकाइयाँ और कार्बन, तीन चीज़ें मिलाकर के ह्यूमस बनता है। अब जैसे मैं कहता हूँ ज़मीन में पॉइंट थ्री परसेंट ह्यूमस है या जीवांश कार्बन है, तो जीवों का अंश है, मरे हुए जीवों का अंश है और कार्बन है, बट लिविंग माइक्रोब्स नहीं है। अगर लिविंग माइक्रोब्स होता तो जीवामृत डालने की क्या ज़रूरत थी। कई सारे किसान पूछते हैं कि साहब हम ये जीवामृत कैसे बनाएं और मिट्टी कहाँ से लाएं। तो मैं उनको बताता हूँ कि जंगल जंगल में बहुत सारे प्लेस ऐसे मिलेंगे जहाँ पर बहुत सारा बायोमास, देखिए जंगल हमेशा यूँ होता है और वहाँ पर बायोमास बरसात के सीजन में सब बह जाता है, धुल जाता है। कुछ प्लेसेस ऐसे मिलेंगे जहाँ की ढेर सारा बायोमास बड़े-बड़े पेड़ों के नीचे सड़ रहा है और ब्लैक कलर की सॉइल है और थोड़ी सी नमी है। मैं दावे के साथ कहता हूँ वहाँ ऐसी ऐसी कहीं से भी मिट्टी ले आए जहाँ ब्लैक सॉइल थी और कुछ चीज़ें मटेरियल सड़ रहे थे, बस इस ड्रम में डाल करके जीवामृत बना लेना। उसकी कहानी मैंने बहुत बार बताई है, दोबारा रिपीट नहीं कर रहा हूँ। आज जो मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ कि प्राकृतिक खेती की सत्यता को धरातल से समझना है। ये जीवाणु जमीन में इनाकुलेट करने के बाद, जैसे अभी मैंने एक चीज़ कही, जीवाणु नहीं है तो मैंने वन टाइम घन जीवामृत के माध्यम से इन जीवाणुओं की पुनर्स्थापना जमीन में कर दी। अब ये बार-बार सिंचाई के पानी के साथ डालने की ज़रूरत हमारी समझ में नहीं है, मतलब ये समझ से परे का विषय है। और ये तब विषय और पेचीदा हो जाता है जब ऐसी अफवाह फैला दी गई कि इसका स्प्रे करिए। अब मैं बताता हूँ, एक सज्जन है, मैं उनका नाम भूल रहा हूँ, वो महाराष्ट्र के ही हैं। आज के 20 साल 22 साल पहले उनकी एक किताब थी गौ ग्रास, गौ ग्रास। उसमें एक बड़ी अच्छी चीज़ निकल के आई थी। पिछले 15 साल पहले मैंने यहाँ इस बुंदेलखंड के कई सारे लोगों को वो विधा बताई और लोगों ने किया, उसके रिजल्ट बहुत अच्छे हैं। जब हम पत्तियों में स्प्रे की बात करते हैं तो क्या स्प्रे करना है और क्यों स्प्रे करना है? ये जो गाय का मूत्र है और गाय का गोबर है और नीम की पत्ती है, अकौड़े की पत्ती है, धतूरे की पत्ती है, ये जब हम किसी ड्रम में सड़ाते हैं गुड़ के साथ, देखिए क्या क्या है, गौमूत्र है, गोबर है, नीम की, अकौड़े की, धतूरे की पत्तियों को गुड़ के साथ जब हम सड़ाते हैं लिक्विड फॉर्म में, तो वो गर्मियों के दिन में सात दिन में और सर्दियों के दिन में पंद्रह दिन में वो सड़ जाता है। इसको मैं नाम देता था संजीवनी खाद, और कई किताबों में इसको मैंने लिखा है मटका खाद, यानी चूंकि ये मटके में बना ली जाती है। ये जो गौमूत्र है, गोबर है, नीम है, गुड़ है, इसके बाद जब सड़ने के बाद, फर्मेंटेड होने के बाद जब कोई प्रोड्यूस बचता है तो वो क्या करता है, उसके कुछ काम ये हैं, जैसे पत्तियों का स्वाद खराब देगा तो इंसेक्ट नहीं खाएगा। ये जो वायुजनित बीमारियां हैं, हवा से फैलने वाली, उनको कंट्रोल करता है। ये पदार्थ ग्रोथ ग्रोथ प्रमोटर का काम करता है। चूँकि फिर बताऊं, देखिए इस संजीवनी खाद में मैंने मिट्टी नहीं डाली है। संजीवनी खाद में जो पदार्थ पड़े हैं उनमें जो फार्म होने वाला है वो एरोबिक बैक्टीरिया है, और उसका जो एक तरल बनेगा या जो क्रियाओं के बाद जो कुछ होने वाला है वो एक प्रकार का ग्रोथ प्रमोटर है। नीम की पत्ती उस क्रॉप की टेस्ट को ख़राब करती है तो कीट नहीं खाएगा। उसका नाम संजीवनी था। आज इस जीवामृत में हमने इतने चीज़ें ला करके और इसको नाली में डालो, घन जीवामृत डालो, ऊपर से स्प्रे करो, और लोग कर रहे हैं। कल कई किसानों के फ़ोन आए, उन्होंने कहा साहब, किसान साहब, हमको कई साल से मैं ये जीवामृत की कहानी ऐसे ऐसे कर रहा हूँ, जो गाय का पेशाब, गाय का गोबर और ये 24 घंटा 48 घंटा, हमको इसके रिजल्ट नहीं मिल रहे हैं, हमको रिजल्ट बहुत ख़राब मिल रहे हैं, आप मेरी शंका का समाधान करो। तो मैं देश के किसानों से, बुद्धिजीवियों से, एग्रीकल्चर सेक्टर में काम करने वाले अपने मित्रों से एक आग्रह करूंगा कि सूक्ष्म जीवों की कहानी समझें, सॉइल में सूक्ष्म जीवाणुओं की कहानी समझें, निगेटिव और पॉजिटिव पैथोजन का क्या कैसे कंट्रोल है। चूंकि पॉजिटिव पैथोजन, पॉजिटिव माइक्रोब्स कभी भी लिविंग को नहीं खाते, ध्यान रखना। वो ज़मीन में पड़े हुए डेड जो जीवांश पदार्थ है, जैव पदार्थ है, वो उसका भोजन है। जो निगेटिव पैथोजन है वो हमारी जिंदा वनस्पतियों पर अटैक करते हैं। तो एक सिस्टम है कि जो बेनिफिशियल हैं वो घास, कूड़ा, फसल अवशेष ऐसा कुछ खाएंगे। तो मेरा मतलब ये है कि ये जो लिक्विड है, ये वाला, जिसमें ये सॉइल के बेनिफिशियल माइक्रोब्स हैं, इनको हम जब पत्ती में डालते हैं, उसका कोई रिस्पॉन्स नहीं है। ये ज़मीन में ही वर्क करेगा, क्योंकि इसका माइक्रो पत्ती में कोई वर्क नहीं करेगा तो इसको छिड़कना नहीं है कभी भी। जब एक बार घनजीवामृत के माध्यम से मैंने खेत में डाल दिया, जुताई कर दी नमी की दशा में तो फिर अगेन उसी क्रॉप में जब मैं सिंचाई करूँ तो ये फिर नाली में बहाऊँ 200 लीटर, ये भी व्यवहारिक नहीं है। क्योंकि एक चीज़ और बता दूँ, कहने को कोई कुछ भी कहे, हमको सारे विषय वो वाले कहने चाहिए जो व्यवहारिक हों। अब एक किसान के पास पाँच एकड़ ज़मीन है, उसको पाँच ड्रम ये खेत में बनाने हैं। अगर खेत में जीवामृत बनाएगा तो रात में उसका कोई ड्रम फैला देगा और ये ड्रम उठा के चल देगा। अब अगर वो इस डर से घर में बनाता है, अब ये जीवामृत उसने घर में बनाया, अब उसको नाली के माध्यम से बहाना, तो अब ये पाँच ड्रम जिस किसान के पास ट्रैक्टर नहीं है, क्योंकि आज मैं फिर बता दूँ 90 परसेंट किसानों के पास ट्रैक्टर नहीं है, 10 परसेंट किसानों के पास ट्रैक्टर है, और जिसके पास बैल नहीं है, ट्रैक्टर नहीं, वो किसान ये पाँच ड्रम कैसे ले जाएगा? तो एक व्यवहारिक दिक्कत है। दूसरा, ये जो गौमूत्र और गोबर से हम जीवामृत बनाते हैं कि इसमें गौमूत्र ज़रूरी है और गाय का गोबर ज़रूरी है, तो फिर बता दूं, इसका तो सीधा सीधा मतलब हुआ कि प्राकृतिक खेती देश के 90 परसेंट फार्मर्स के लिए नहीं है। क्यों? आज की तारीख में 90 परसेंट किसानों के पास ना गाय है ना बैल है, तो फिर ये तो प्राकृतिक खेती हो नहीं सकती। इसलिए मैं इसको सरल भाषा में कहता हूं कि जीवामृत में केवल अच्छे जंगल की मिट्टी लानी है, इसको आटा और चीनी खिलाना है, और एक बार एक किलो एक किलो नहीं डालना, रेगुलर हर दसवें बारहवें दिन दो किलो आटा दो किलो चीनी, हर दसवें बारहवें दिन। क्यों? जैसे अब मेरा ये लिक्विड है, इसमें क्या है, इसमें डेड और लिविंग, क्योंकि माइक्रोब्स मर भी मर भी रहा है, तो जब इसकी डेड इकाइयाँ, चूँकि एक प्रकृति का नियम है कि भाई जैसे मनुष्य भी है कि वो सत्तर अस्सी साल की उम्र में मरता है, तो माइक्रोब्स का भी सेल डिवीजन होता है और सेल ब्लास्ट भी होती है, सेल फटती भी है, तो दोनों क्रियाएं साथ साथ चल रही हैं। तो ये जीवामृत, ये जो कलर है, कलर हमारा कई बार देखिए, जैसे इस ड्रम का कलर अलग है, इस ड्रम का कलर अलग है।
यानी कि इसमें अभी बैक्टीरिया को बढ़ने की गुंजाइश है, अभी इसमें इसका गाढ़ापन भी उतना अच्छा नहीं है और इसका कलर भी नहीं है। तो कलर में पहचान करना बहुत ज़रूरी है। ये जो कलर मैं दिखा रहा हूँ, ये कलर मिनिमम से मिनिमम फाइव महीने में, पाँच महीने में आएगा, जब इसको हर दसवें दिन दो किलो आटा, दो किलो चीनी देते रहेंगे और इसको बार बार हिलाते रहेंगे। पिछली वीडियो मैंने बताया था कि रोज़ नहीं हिलाना है, क्योंकि प्रारंभ के समय में इसमें जो मिट्टी लाए थे उसमें निगेटिव और पॉजिटिव दोनों प्रकार के माइक्रोब्स थे, और अगर मैं सुबह शाम हिलाऊंगा तो निगेटिव वाले हमको सीन नहीं हो पाएंगे, वो इसी पानी में कहीं विलीन रहेंगे। तो दो तीन दिन के लिए छोड़ देना है। जब छोड़ देंगे तो निगेटिव पैथोजन की ग्रोथ हमेशा सरफेस पर आकर के होगी और वो फिर मैं छन्नी से निकाल करके फेंक देता हूँ। तो मित्र, मुझे उम्मीद है कि आप ये प्राकृतिक खेती के बारे में कुछ अपना कॉमन सेंस लगा के अध्ययन करेंगे। प्राकृतिक खेती का मतलब है प्रकृति के वैभव को सजाना। एक विषय और आता है, मैं अखबार में पढ़ता हूँ, सोशल मीडिया में पढ़ता हूँ कि प्राकृतिक कृषि से बन गया लखपति, प्राकृतिक कृषि से करने से आमदनी हो गई तीन गुनी। ऐसी भ्रामक न्यूज़ें ना फैलाएं, क्योंकि जब लाभ की बात होगी, देखिए किसान को अगर मैंने लालच दे दिया प्राकृतिक खेती से आपकी आय को दो गुनी हो जाएगी, तो फिर बता दूं फिर वो प्राकृतिक खेती कम करेगा और वो क्षेत्र ढूंढेगा कि आमदनी आखिर बढ़ी कैसे। तो आमदनी के बढ़ने में फिर एक चीज़ आती है कि इसकी फसल का रेट अधिक मिलता है। तो फिर बता दूं, जिन चंद किसानों ने, जिनके लाइजन अच्छे हैं लोगों के साथ, उन्होंने अगर अपना गेहूं पचास रुपया किलो बेच लिया हो तो अलग की बात है। आम किसान के बारे में ये चीज़ ठीक नहीं है। आम किसान अपनी जैविक या प्राकृतिक उपज को अधिक दाम में बेच पाने में असफल रहेगा। तो बार-बार एक ही चीज़ कहता हूँ कि हमें अपनी उपज का मूल्य अधिक मिलेगा नहीं मिलेगा उसकी चिंता कम करिए। हमें अपनी प्रकृति की उपज बढ़ानी है, सॉइल की फर्टिलिटी लेवल को ऊपर करना है, ग्राउंड वाटर को ऊपर लाना है, खेत की मेड़ पर पेड़ लगाने हैं और हमारे खेत में तितली हो, मधुमक्खी हो, केंचुआ हो, दीमक हो, चिड़िया हो, मेंढक हो, जिस दिन हमारे खेत के आसपास तितली आ गई, मधुमक्खी आ गई, केंचुआ आ गया, मेंढक आ गया और मैं अपनी शौच क्रिया यानी हमारा मल मिट्टी में 24 घंटे में कन्वर्ट होने लगा मिट्टी में, तो मान लीजिए कि आपको प्राकृतिक कृषि समझ में आ गई। और अगर ऐसा नहीं होता है, चिड़िया नहीं आई वापस, केंचुआ नहीं आया वापस, मधुमक्खी नहीं आई वापस, आपका मल, आपका गोबर, आपके फसल के अवशेष खेत में सड़ते नहीं हैं जल्दी से, तो समझ लीजिए कि प्राकृतिक खेती का विषय आपको समझ में नहीं आया। नमस्कार।